Students कैसे हो आप लोग? Maurya Education में आपका स्वागत है। स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे indices and cube root, जो कि हमारा थर्ड चैप्टर और मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर है। अगर आपने इसको अच्छे से समझ लिया तो आगे भी आपको इसमें नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्व या आप कंपटीशन के एग्जाम की भी तैयारी करेंगे तो वहाँ पर भी इसकी ज़रूरत आपको पड़ेगी। इसके पहले का वीडियो हमने अपलोड कर दिया है, जो कि chapter 1 और chapter 2 के वीडियो जो प्रैक्टिस सेट हैं, इसको हमने पार्ट पार्ट में करके कंप्लीट किया है और इसका वीडियो अपलोड किया है। तो आप उसको अगर अभी तक हमारे चैनल पर नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उसको स्टेप बाय स्टेप देखिए और पढ़िए, समझने की कोशिश कीजिए। एक बार दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो सब कुछ एकदम इजी लगने लगेगा। और मैथ इतना इजी तो कोई सब्जेक्ट है ही नहीं। बस आपको अपनी तैयारी, अपना माइंड सेट करना है। आपका माइंड क्या सेट हो जाना चाहिए कि मैथ बहुत इजी सब्जेक्ट होता है, फिर आपको मैथ इजी लगने लगेगा। ज़रा सी डरने की बात नहीं है। आप सेवेंथ क्रॉस कर गए, सेवेंथ से आप प्रमोट करके एट्थ में आ चुके हैं, तो अब एट्थ में आपको थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि एट्थ के बाद नाइन टेंथ में जाएंगे तो आपको मैथ वहाँ पर दो हो जाता है, मैथ वन और मैथ टू हो जाता है। तो अगर हमको अच्छे से मैथ को पढ़ना है और समझना है तो अभी से आपको अपनी तैयारी चालू कर देनी है। चलिए indices and cube root में हम यहाँ पर आपको देखिए कुछ वाइट बोर्ड पे समझाने बताने जैसी चीज़ नहीं है। यहाँ पर देखिए हमने क्या सीखा है, आप लोग बच्चे लोग की अच्छे से आपको मालूम है कि स्क्वायर का मीनिंग क्या होता है। स्क्वायर का मीनिंग होता है कि जिसका हम स्क्वायर निकालते हैं उसी को हम उससे मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे हमसे कोई पूछे कि फाइव का स्क्वायर, तो क्या हुआ फाइव इंटू फाइव, फाइव को हमको क्या करना होता है, फाइव से मल्टीप्लाई करना होता है। टेन का स्क्वायर, टेन से हमको टेन से मल्टीप्लाई करना होता है। जिसका स्क्वायर पूछा जाए, मतलब स्क्वायर का मतलब टू टाइम, और जिस नंबर की बात की जाए, ठीक है, तो स्क्वायर का मतलब हुआ, या आपको जैसे स्क्वायर का मतलब हुआ टू टाइम, क्यूब का मतलब हुआ थ्री टाइम, फोर्थ रूट का मतलब हुआ फोर्थ टाइम, फिफ्थ का मतलब हुआ फिफ्थ टाइम, ठीक है। तो I hope कि आप इसको समझ गए होंगे। देखिए यहाँ दिया है the product of two into two into two into two into two can be express two raise to five. इसका इंडेक्स कितना बनाया गया है, फाइव। देखिए वन टू थ्री फोर फाइव, जितनी बार मल्टीप्लाई में लिखा गया है उसको हम क्या करेंगे, इसको टू रेज टू फाइव लिख दिए। तो इसका मीनिंग क्या हुआ कि टू को फाइव टाइम मल्टीप्लाई करना है। स्क्वायर का मतलब टू को टू टाइम मल्टीप्लाई करना है। क्यूब का मतलब टू को थ्री टाइम मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो आई होप कि आप इसका मीनिंग समझ गए होंगे, ठीक है। आगे देखिए लॉ ऑफ इंडिसेस, यहाँ हमको क्या दिया, लॉ ऑफ इंडिसेस दिया है। अब इसके लॉ के बारे में हम पढ़ेंगे। If m and n are integer, और उसमें क्या है, एम और एन क्या है, इंटीजर। इंटीजर आपने बहुत अच्छे से समझ लिया है, अगर आपने नहीं समझा है तो इंटीजर के बारे में भी हमने बताया है, सारी चीज़ें आप लोगों को बताई गई है। फर्स्ट चैप्टर में ही ये सारी चीज़ों का डिस्कशन हमने किया है। इंटीजर हम उसको बोलते हैं जिसमें हमारा नेचुरल नंबर भी आता है, होल नंबर भी आता है, और नेचुरल नंबर होल नंबर किसके साथ में रहता है, माइनस साइन के साथ में रहता है। तो इस सब के कलेक्शन को हम क्या कहते हैं, उसको हम इंटीजर कहते हैं। उसको हम क्या बोलते हैं, इंटीजर बोलते हैं। अब देखिए यहाँ हमारे कुछ इंडाइसेस के रूल हैं। फर्स्ट में हम देखते हैं क्या है, ए इंडेक्स में एम दिया है इंटू ए इंडेक्स एन दिया है, या हम इसका पावर भी बोल सकते हैं कि इसका ए का पावर कितना है, एम है, और यहाँ ए का पावर कितना है, एन। तो यहाँ देखिए मल्टीप्लिकेशन है, तो फर्स्ट रूल क्या बोलता है हमारा, फर्स्ट रूल बोलता है कि अगर मल्टीप्लाई किया जाता है, हमको क्या किया जाता है, अगर जो इंटीजर है इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं और इसका बेस सेम रहता है, जो हमारा वेरिएबल या न्यूमेरिक वैल्यू है, अगर इसकी वैल्यू सेम है, जिसको जो बेस है, अगर बेस सेम रहता है तो हमारा इंडेक्स क्या होता है, इंडेक्स जुड़ जाता है। इंडेक्स हमारा जो पावर रहता है इसको हम क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं। तो देखिए ए यहाँ पर भी है और ए यहाँ पर भी दिख रहा है, दोनों जगह दिख रहा है। जब दोनों बेस हमारे बराबर रहते हैं तो इंडेक्स को क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका आंसर क्या आएगा, ए जो बेस है बेस को लिखेंगे, अगर यहाँ टू रहता है फाइव रहता तो हम जो भी रहता है ए की जगह फाइव लिखते हैं, और एम प्लस एन मतलब पहले पावर को हम दूसरे पावर के साथ में ऐड कर देते हैं। सेकेंड हमारा रूल क्या है, ए पर पावर कितना है, एम है, <coughs> सॉरी ए पर पावर कितना है, एम है, और डिवाइडेड में कितना है, ए पर पावर एन है, ठीक है। डिवीजन में, डिवीजन का रूल क्या है कि अगर बेस हमारा सेम है, ठीक है, बेस दोनों सेम है तो क्या हो जाता है, पावर पहली वाली पावर में से दूसरी वाली पावर को हम माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो अब आगे हम देखते हैं थर्ड में देखिए A into B, A into B, अब होल स्क्वायर है, ठीक है, यहाँ क्या लिखा है, पूरा ब्रैकेट बंद किया गया है और पावर में कितना दिया गया है, एम दिया गया है। तो इसका मीनिंग क्या हुआ कि देखिए होल स्क्वायर हो गया ना, ए पावर कितना, एम कितना है, ए पर भी पावर के लिए है और बी पर भी पावर है, तो इसको हम बाइफर्फिकेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, A index M into B index M हो जाएगा। ये हमारा थर्ड रूल हो गया। फोर्थ पे देखते हैं, ए किसी, किसी कोई भी बेस दिया है, कोई नंबर दिया है और उसका इंडेक्स अगर जीरो है, उसका इंडेक्स क्या है, जीरो है, तो हमको आंसर क्या मिलेगा, वन। जैसे मैं बोलूँ सेवन और इंडेक्स जीरो है तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन होती है। इसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है। ए इंडेक्स माइनस वन, देखिए ए पर कितना है इंडेक्स, जो पावर है हमारी माइनस में है, किसमें है, माइनस एम है, तो इक्वल टू क्या होगा, देखिए अब पावर किसमें है, माइनस में है, <coughs> सॉरी, तो इस पावर को हम क्या करेंगे, वन अपान ए, ए हमारा बेस नीचे चला जाएगा, इसको हम किसमें लिख देंगे, फ्रैक्शन मोड में लिख देंगे। जब माइनस को हटाना रहे तो हमको क्या करना होगा, यहाँ पर हमको इंडेक्स का हमको पावर हटाना, यहाँ साइन हटाना है तो हम वन अपान ए इंडेक्स एम लिखेंगे, ठीक है। यहाँ क्या है देखिए सिक्स में, सिक्स में ए इंडेक्स एम और ब्रैकेट के बाहर क्या है एन, तो अब क्या हो गया कि यहाँ पर जो पावर है ए पर एक बार पावर कितना है एम है और दूसरी पावर कितनी है एन है, तो यहाँ ये पावर क्या हो जाएगा, पावर पावर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ए बेस लिखेंगे एम इंटू एन, एम को एन से मल्टीप्लाई करके लिखेंगे। A upon B bracket close है और पावर पर कितना है एम है, ठीक है। तो ये पावर किसके है, ए के लिए भी पावर है और बी के लिए भी पावर है, तो A index M upon B index M हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर हम देखते हैं, यहाँ हमको क्या दिया है, यहाँ पर हमको दिया है कि ए अपान बी और पावर में क्या है, पावर में हमारा m है और m माइनस में है। अगर हमको माइनस की पावर हटाना है तो हमको क्या करना होगा, जो ब्रैकेट के अंदर की वैल्यू है इसको, इसको हमको अपोजिट कर देना होगा, इन्वर्स कर देना होगा, तो ठीक है। तो ए अपान बी को हम क्या लिखेंगे, बी अपान ए और पावर से माइनस हमारा हट जाएगा। ये रूल है, रूल को आप बहुत अच्छे से इसको समझ लीजिए क्योंकि बिना रूल का आगे आपका काम नहीं हो पाएगा। आगे हम देख लेते हैं using law of indices write proper number in the following boxes. अब देखिए यहाँ पर क्या दिया है, फर्स्ट रूल को देखते जाइए, ये फर्स्ट रूल को फॉलो कर रहा है क्योंकि बेस हमारा सेम है तो इंडेक्स क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा, तो फाइव फाइव प्लस टू हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा इंडेक्स, यहाँ पर सेवन आ जाएगा। यहाँ इसका इंडेक्स कितना होगा स्टूडेंट्स, सेवन हो जाएगा। सेकेंड में देखिए बेस हमारा सेम है थ्री, इंडेक्स कितना है सेवन और अपान में किससे डिवाइड किससे करना है थ्री और अपान में क्या है यहाँ इंडेक्स नाइन है। अब देखिए थ्री अपान थ्री हो जाएगा, हमने बताया पावर क्या हो जाएगा माइनस होगा, तो सेवन माइनस नाइन। अब सेवन माइनस नाइन करेंगे तो यहाँ पर पावर कितना आएगा माइनस टू आ जाएगा, ठीक है। थर्ड पर चलते हैं, थर्ड में देखिए थ्री पर पहले पावर फोर है और ब्रैकेट बंद है, ब्रैकेट के बाहर फाइव है, तो फोर फाइव जा ट्वेंटी हो जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा फोर फाइव जा ट्वेंटी हो जाएगा। अब यहाँ देखिए पावर कितना है फाइव पर माइनस थ्री है, ठीक है। माइनस को हटाना होगा तो क्या करना होगा अपान में लिखना होगा, तो यहाँ थ्री प्लस में हो जाएगा वन अपान फाइव और इंडेक्स में थ्री आएगा। यहाँ 5 पर इंडेक्स कितना है, 0, 0 का आप देख सकते हैं, 0 का कहाँ है, यहाँ पर देखिए 1 इसका आंसर आएगा। यहाँ पर 5 पर इंडेक्स कितना है, 1 है, तो यहाँ आंसर क्या आएगा, 5 आएगा, यहाँ पर 5 आएगा। 0 रहेगा तो 1 हो जाएगा, चाहे जितना भी नंबर लिखा हो, और किसी का इंडेक्स 1 है मतलब उसकी वैल्यू सेम रहेगी। अब देखिए यहाँ पर इंडेक्स क्या होगा, 5 इंटू सेवन दिया है और ब्रैकेट के बाहर क्या है, 2 है, तो यहाँ पर इंडेक्स कितना हो जाएगा, 2। देखिए 5 के लिए भी है, 2 5 के लिए भी है और 2 7 के लिए भी है, ठीक है। तो इंडेक्स हमारा 5 रेज टू 2 और 7 रेज टू 2 हो जाएगा। 5 अपान सेवन इंडेक्स कितना है, 3, तो ये किसके लिए है, 5 के लिए भी है और 7 के लिए भी है। यहाँ पर देखिए इंडेक्स क्या है हमारा, माइनस में है, तो यहाँ हमने बताया है लास्ट वाले पे जाइए अपोजिट हो जाएगा, 7 ऊपर चला जाएगा, 5 नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमको इसको समझना था और सॉल्व करना था। लेट्स लर्न, आगे हमको इसमें क्या सीखना है स्टूडेंट्स, इसमें हमको सीखना है कि meaning of number when the index is and rational number. Index क्या है, रेशनल नंबर, मतलब रेशनल नंबर हम किसको बोलते हैं, जो वन अपान एन के फॉर्म में रहे, जैसे one upon two, one upon three, one upon five, one upon N, ठीक है, तो इसके फॉर्म में रहे। जैसे स्क्वायर रूट का हमारा क्या होता है, स्क्वायर रूट का इंडेक्स होता है वन अपान टू। जैसे हमको क्या लिखना है 25, तो 25 को अंडर रूट टू ट्वेंटी फाइव, इसका मीनिंग क्या हुआ, इसको हम रेडिकल बोलते हैं, इसको हम रेडिकल साइन बोलते हैं। और इंडेक्स में लिखना होगा तो हम क्या लिखेंगे, 25 और इंडेक्स में वन अपान टू लिखेंगे। और यहाँ पर देखिए हमने क्या लिखा है, 25 और उसका इंडेक्स में हमको लिखना होगा तो वन अपान टू लिखेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमको इसको करना है। आगे देखिए हम यहाँ पर देख लेते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल दिया है कि 4 का Cube root दिया है, ठीक है, क्यूब दिया है, तो क्यूब क्या होता है, मतलब 4 इंटू फोर इंटू फोर हो जाएगा, जैसे स्क्वायर वैसे ही क्यूब होता है, ठीक है। तो यहाँ 4 into four into four equal to four four जा सिक्सटीन, फोर जा sixty four. Cube root of sixty four, अगर Cube root लिखना है तो हम क्या लिखेंगे, 64 के रेडिकल साइन के अंदर लिखेंगे और क्यूब दिया गया है तो क्यूब को हम बाहर लिखेंगे, ठीक है। और इसका मीनिंग क्या हुआ, 64 और ब्रैकेट के बाहर हम वन अपान थ्री लिखेंगे, वन अपान थ्री, वन मतलब इंडेक्स इसका वन अपान थ्री, थ्री हमारा जो इसका क्या निकालना है हमको, Cube root निकालना है, ठीक है। तो जितना इंडेक्स रहेगा उसको हम नीचे लिखते हैं, सो that यहाँ क्या हो जाएगा नोट में कि 64 का रेडिकल साइन कितना है, यहाँ पर हमको इंडेक्स वन अपान थ्री मिलेगा, इक्वल टू इसकी वैल्यू क्या होगी, 4 होगी। 3 रेज टू फाइव है तो इसकी वैल्यू 3 इंटू थ्री इंटू थ्री इंटू थ्री करेंगे 5 टाइम तो हमको क्या मिलेगा, 243 मिलेगा, ठीक है। तो 243, that is the fifth power of 3, 3 का 5 टाइम पावर करने के बाद हमको क्या मिल रहा है, 243 मिल रहा है, ठीक है। कन्वर्सली में देखेंगे तो क्या हो जाएगा, fifth root of, fifth root of, देखिए यहाँ हमने क्या पढ़ा, फिफ्थ पावर, पावर बढ़ा रहा है, ठीक है, पावर क्या कर रहा है, उसकी वैल्यू को बढ़ा रहा है, और रूट क्या कर रहा है, इसकी वैल्यू को कम कर रहा है, जैसे हम रेडिकल साइन में निकालते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जब पेयर बनाएंगे, पहले तो हमको क्या करने होंगे, जैसे हम L C M H C F निकालते हैं, ऐसे इसको आप फैक्टराइज करोगे। फैक्टराइज करने के बाद जितना रूट पूछा जा रहा है उतने का आपको पेयर बनाना होगा। तो इसको हम क्या कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं, 243 और ब्रैकेट बंद और वन अपान फाइव। 243 को हमने कहाँ लिखा, देखिए अंडर रूट कर दिया और अंडर रूट के बाहर हमने 5 का साइन दे दिया, ठीक है। तो इस तरह से इसको करना है। In general nth root is expressed, कैसे हम इसको एक्सप्रेस करते हैं, ए और वन अपान एन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे 128, वन अपान सेवन, तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, seventh root of 128, seventh root of 128। 900 को वन अपान ट्वेल्व, तो ट्वेल्थ रूट ऑफ 900, ठीक है। और टेंथ क्या पढ़ेंगे, one upon five equal to x, तो एक्स फिफ्थ, एक्स का इंडेक्स कितना है, फिफ्थ, इक्वल टू 10 होगा। अब देखिए express the following number, practice set भी इसमें हम देख लेते हैं, practice set 3.1 फटाफट मैं बता देता हूं, आप लोग बस समझ लीजिए, इसको प्रैक्टिस करना पड़ेगा आपको, जो फार्मूला है इसका फार्मूला लर्न करना होगा, आगे आपका काम एकदम इजी हो जाएगा। देखिए एक्सप्रेस द, क्या दिया है, express the following number in index form. Index form में लिखना है तो fifth root of 13, fifth root of 13 को क्या लिखेंगे, यहाँ 13 लिखेंगे और वन अपान फाइव, ठीक है। फिफ्थ 13 इंटू क्या हो जाएगा, 13 का इंडेक्स कितना होगा, one upon five. Six root of nine, यहाँ आपको क्या लगा देना होगा, बस 9 और इंडेक्स में आ जाएगा वन अपान सिक्स, क्योंकि सिक्स्थ रूट बोला गया। स्क्वायर, स्क्वायर रूट ऑफ किसका, 256, तो हम इसको कैसे लिखेंगे, 256, 256, यहाँ 2 आया, इसका मीनिंग क्या हुआ, 256 का अंडर रूट ऐसे लिखेंगे, वन अपान टू लिखेंगे, ठीक है। Cube root of 17, cube root of 17 तो हम क्या लिखेंगे, वन अपान थ्री लिखेंगे। एट्थ रूट ऑफ 100, वन अपान एट कर देंगे, ठीक है। समझ में आ रहा है बच्चों? तो इसको बहुत सिंपल तरीके से आप कर सकते हैं। सेवेंथ रूट वन अपान सेवन, थर्टीथ और इंडेक्स कितना हो जाएगा, वन अपान सेवन हो जाएगा। Write the form, nth root लिखना है, एंथ रूट लिखना है तो 81 का कितना लिखना है, वन अपान फोर। तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, इसको हम पढ़ेंगे फोर्थ, इसको हम क्या पढ़ेंगे, fourth root of 81, fourth root of, इसको हम क्या लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे फोर्थ रूट ऑफ 81। जैसे यहाँ सेवेंथ रूट ऑफ 128 लिखा है, ऐसे यहाँ हम क्या पढ़ेंगे, फोर्थ रूट ऑफ 81 लिखेंगे, जैसे यहाँ पर 128 लिखा है, ठीक है। ऐसे ही इसको हम क्या लिखेंगे, स्क्वायर रूट ऑफ 49, इसको हम क्या लिखेंगे, square root of 49 और यहाँ fifth root of 15, fifth root of 15 और यहाँ नाइन्थ रूट क्या लिखेंगे, नाइन्थ रूट ऑफ 512। समझ में आ रहा है। और इसको हम क्या लिखेंगे, nineteenth, nineteenth root of hundred, nineteenth root of hundred. Six को क्या लिखेंगे, सिक्स को हम लिखेंगे seventh, seventh root of six, seventh root of six. तो इस तरह से आपका practice set 3.1 कंप्लीट हो गया। आगे हम practice set number 3.2 कंप्लीट करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लिए पहले आपको ये पूरा चैप्टर समझना ज़रूरी है। आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और अच्छा नॉलेज गेन कीजिए। अभी अपने स्टडी को कंटिन्यू कर दीजिए क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है, घर से बाहर हमको जाना नहीं है, तो अपना काम क्या है कि सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई अच्छे से करें और अच्छे से अच्छे मार्क्स लाएं, अच्छे से अच्छा नॉलेज गेन करें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।